वेडियो आज हम इस वीडियों देखने पाल कि हम अपने पोको डिवाइस में किस तरह से नाइट्रोजिन ओएस को इंस्टल करते हैं तो उस रोम को फ्लाइस करने के लिए हमको दो चीज का ध्यान रखना पड़ाएगा जैसे कि अपने फोन का बूड लोडर जा है वो पहले सी ऑल लख होना चाहिए और इसमें जो कस्टाम रिकावरी टी डवल अर्पी उसको भी इंस्टल करना चाहिए तो दोनों चीज करने के बाद मेरे चनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा उसके बाद हमको इस वीडियो का आगे बढ़ाएंगे तो पहला स्ट्रेप अपने फोन को स्विच अप करके इस फोन को टी डवल अर्पी में बूट कर दीजिएगा और डाउलोड करने के बाद अपने डिवाइस को ज अपने डिवाइस को जो सक्सेफ़ुली रिवुट कर दीजिएगा रिवुट होने में और मोस्ट वन टू मिनिट्स लगता है या फिर ज्याद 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 फाइम मिनिट्स लगेगा हुआ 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 याइस झाल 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 झाल, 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 झाल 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 झाल